दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. महाराष्ट्र के सीएम Uddhav thackeray की मुश्किलें अब जो है एक के बाद एक बढ़ती जा रही है और इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न है सेंट्रल एजेंसी के द्वारा लगातार जो है उनके बड़े मंत्री और उनके पार्टी जो सहयोगी पार्टियां हैं उनके बड़े मंत्रियों के खिलाफ में लगातार कार्रवाई कर रही है। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक बड़ी अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है जो कि शिवसेना के एक बड़े नेता यशवंत जाधव के घर पर पिछले तीन दिन से चार दिन से लगातार जो है, अ, रेड मारी है, लगातार जो है उनकी रेड जो है अभी भी चालू है, लगातार वहां पर जांच अभी भी चालू है। उसको लेकर एक अपडेट दी गई है जहां पर बताया गया है कि यशवंत जाधव की अब तक की दस बैंकों को, बैंकों को जो है पूरी तरह से सीज कर दिया गया है और साथ में ही अभी भी जो पूरी की पूरी लेन देन है उसकी ऑडिट जारी है। आयकर विभाग के अनुसार अब तक दस्तावेजों के साथ साथ डिजिटल साक्ष्य जब्त कर, कर लिए गए हैं। आयकर विभाग जाधव और गोरेगांव के एक बिल्डर बिमल अग्रवाल और पांच सिविल ठेकेदारों के बीच की लेन देन की जांच कर रही है। सबसे बड़ी बात, ये बिल्डर बिमल अग्रवाल के बारे में आपको बता दूं कि बिमल अग्रवाल कुछ टाइम पहले इसने जो है जो परमबीर singh हैं इनके खिलाफ में एक एफआईआर दर्ज कराई थी और जो परमबीर singh हैं इनके ऊपर वसूली करने का आरोप लगाया था। एक के बाद एक कई बड़े आरोप उसके द्वारा लगाए गए थे और अब जो है बिमल अग्रवाल के ही ये सहयोगी हैं यशवंत जाधव जो हैं, जिनके ऊपर अभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है, उसको लेकर दावा किया जा रहा है कि बिमल अग्रवाल और साथ में यशवंत जाधव ये दो के दोनों बहुत ही अच्छा इनके बीच में फ्रेंडशिप है और का, पिछले काफ़ी टाइम से ये दो, एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं। और अब जो है ऐसा दावा किया जा रहा है कि बिमल अग्रवाल ने जो कि परमबीर singh के ऊपर कई बड़े आरोप लगाए थे, मैक्सिमम चांसेस है कि परमबीर singh ने कई बड़े खुलासे किए हैं एजेंसी के सामने, जिसकी वजह से परमबीर singh की वजह से ही अब जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यशवंत जाधव के घर पर छापेमारी की है और लगातार वहां से अभी भी छानबीन जारी है। और अगर यशवंत जाधव के खिलाफ में अगर ऐसी ही कार्रवाई होती रही तो आने वाले टाइम पे महाराष्ट्र के सीएम Uddhav thackeray की भी मुश्किलें बढ़ सकती है, क्योंकि यशवंत जाधव जो है वो महाराष्ट्र के सीएम Uddhav thackeray के पार्टी में एक बड़े नेता के तौर पर पिछले काफ़ी टाइम से लगे हुए हैं। और आपको बता दूं कि ये भी दावा किया जा रहा है कि अब इस केस में जो है ईडी यानी सेंट्रल एजेंसी के द्वारा कार्रवाई की जाएगी, छानबीन की जाएगी और पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि इतने इतने करोड़ों रुपए जो है आखिरकार इनके पास में आए कहाँ से। साथ में ही आपको बता दूं कि बता दूं कि यशवंत जाधव जो कि अस्थायी समिति के अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष होने के कारण हर साल विभिन्न चीज़ों के लिए हजारों करोड़ रुपए के प्रस्तावों का ये जो है मंजूरी देते हैं। अब जो है इनके ऊपर आशंका जताई जा रही है कि जाधव ने 2018 से 2020 के बीच ठेकेदार, ठेकेदारों से करीब करीब 15 करोड़ रुपए का कमीशन लिया था और बाद में इसको जो है एक फेक कंपनी में ये सारे के सारे जो पैसों का जो कमीशन लिया गया था उसको जो है एक फ-, फेक कंपनी में लगा दिया गया था। ऐसा जो है एजेंसी के द्वारा आशंका जताया जा रहा है। और ये भी दावा किया जा रहा है कि जल्द ही यशवंत जाधव के खिलाफ में कार्रवाई की जाएगी। और जैसा कि अभी जो है ईडी की एंट्री इस केस में हो चुकी है, तो मैक्सिमम चांसेस है कि यशवंत जाधव को भी जल्द से जल्द ईडी की टीम जो है पूछताछ के लिए बुलाएगी और हो सकता है कि इनको गिरफ्तार भी कर सकती है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।